अबसे पहले salary payable को select करना है और जितनी भी salary आप अपने employees को pay कर रहे हैं उत्रा amount आपको यहाँ पर fill करना है तो हम यहाँ पर amount डालने एक लाख रुपे क्योंकि हमारी जो employee की मंथली salary है वो एक लाख रुपे है और उसके बाद आपको यहाँ पर enter pass करना है यहाँ पर आपको just rate and related details के अंदर as per company master को रखते हुए यहाँ पर आपको इसे enter enter कर देना है credit में आपको यहाँ पर select करना है मोहन को यानि आपको यहाँ पर अपने employee को select करना है जिसको आप payment कर रहे हैं जैसे आप यहाँ पर enter pass करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 5% के हिसाब से 5000 रुप किस तरीके से चलान को generate कर सकते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इसके full form की दोस्तों TDS की full form होती है tax deducted at source इसका मतलब यह होता है कि जहां से आपकी revenue generate हो रही है यानि जहां से आपकी income आ रही है वहीं पर tax को काट लिया जाता है और बचा हुआ amount आपको दिया जाता है जैसे म salary है वह आपको दी जाती है अब यहां पर company आपका TDS card करके वह पैसा सरकार को pay कर देती है अब ऐसा क्यूं होता है आइए जानते हैं दोस्तों जब भी कोई company साथ लाग से उपर का amount pay करती है अपने employees को एंवली तो यहां पर company की जिम्मधारी बन जाती है TDS को detect करना यानि व दोस्तों जब भी कोई company अपने income tax return को file करती है तो वहां पर अपने balance sheet के अंदर अपने salary expenses को show कराएगी और यहां पर अगर उस company ने TDS को detect नहीं किया होता है तो यहां पर सरकार उसे उसकी income मान लेती है और यहां पर उसको उसका tax देना पड़ता है इस tax से बचने के लिए company यहां पर अपने सभी employees का यहां पर TDS detect करती है दोस्तों यहां पर मैं आपको एक बात और बता देना चाहूंगा कि ऐसा जरूरी नहीं है कि जो आपने TDS का पैसा अपनी salary में से detect करवाया है वो आपका waste हो जाएगा यहां आपको return नहीं मिलेगा दोस्तों जब भी आप अप अपनी income tax return को file करेंगे वहां पर आप अपने expenses को show करा करके ITR claim कर सकते हैं जिससे आपका कटा हुआ TDS यहां पर आपको return मिल जाता है तो दोस्तों इस तरीके से government TDS को detect करती है तो चलिए इसे हम practical तरह से समझते हैं कि आपकी इस तरीके से telly prime के अंदर income tax को detect कर सकते हैं तो दोस्तों TDS entry pass करने के लिए सबसे पहले हम यहां पर एक नई company को create करने वाले हैं हम यहां पर इसका नाम रख देते हैं TDS on salary इसके बाद आपको यहां पर enterprise करना है यहां पर आप देख सकते हैं mailing name में आपको same name दिखाई देगा आपको यही नाम रखते हुए enterprise करना है और यहां पर आपको अपनी company का address फिल करना है तो दोस्तों यहां पर हमने अपनी company का address फिल कर लिया है इसके बाद हम यहां पर enterprise करते हुए नीचे आएंगे यहां पर आप देख सकते हैं आपको state दिखाई दे रहा है तो यहां पर हम सबसे पहले state को select करेंगे दिल्ली को select करते ह हमने यहाँ पर enter press कर दिया, यहाँ पर आपको अपना pin code डाल देना है, इसके बाद आपको यहाँ पर enter press करना है, telephone number में आपको यहाँ पर अपना telephone number टाइप कर देना है, और इसके बाद आपको यहाँ पर enter press करना है, यहाँ पर आपको अपनी company का mobile number फिल करना है, तो randomly हमने यहा पर email id डाल दी है, इसके बद हम यहाँ पर enter paste करेंगे, website में आपको यहाँ पर अपनी company की website को fill करना है और उसके बद आपको यहाँ पर enter parce करना है, enter enter करके आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिस्टी आपको दिखाई दे रही है, यह अगर आप इसे no करना चाहें, तो कर सकते हैं, फिलाल हम इसे yes रहने देंगे, और यहाँ पर हम इसे control A की मदद से इसे accept कर लेंगे, इसके बाद आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको TDS को yes करना है, यानि Y-Press करके आपको यहाँ पर enterprise करना है, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपसे 10 registration number आपसे मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको अपनी company का 10 registration number टkayप कर देना है, तो randomly हमने यहाँ पर एक number टाइप कर दिया है, इसके बाद हम यहाँ पर enterprise करेंगे, और यह कौन सी ब्रांच और कौन सी डिविजन से आप टीडियस को डिटक करेंगे तो यहाँ पर हम माल इजिट डाल देते हैं संतनगर और उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक option दिखाए देगा set alter detail of person responsible यानि कौन सा person responsible होगा TDS डिटक करने के बाद उसकी payment करने के लिए तो हम यहाँ पर इसे y प्रेस करते हुए enter प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम person का नाम फिल कर देंगे तो दोस्तों नाम डालने के बाद आपको यहाँ पर उनके father का नाम डालना होगा तो दोस्तों father name ड कर दिया है इसके बाद आपको यहाँ पर उनका complete address उनका pin code वगरा mobile number email id सब कुछ fill कर देना है और इसके बाद यहाँ पर आप चाहें तो std code भी डाल सकते हैं हमने 911 डालते हुए इसको enter enter करके इसे यहाँ पर accept कर लेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और option आपको दिख करना है तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपने question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं example के लिए हमने यहाँ पर एक question लिया है जिसमें हम मोहन को salary pay करने वाले हैं जिसकी age है 40 years और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं वो किस company में काम करता है तो ह कि ELSS के अंदर उसने fund invest किया है इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं 60,000 रुपे का उसने PPF में invest किया है और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं 40,000 रुपे का उसने NSC में invest किया है तो यहाँ पर question यह बनता है कि उसका total TDS under section 192 के तहत कितना deduct किया जाएगा और क standard detection जिसमें 50,000 रुपे की value आपको दिखाई दे रही है जो कि allow की जाती है salary income के लिए यानि कि जब भी कोई person अपनी salary यानि income tax को file करता है तो 50,000 रुपे तक वो standard detection ले सकता है यानि 12,000 रुपे अगर यहाँ पर इसकी salary है तो यहाँ से वो 50,000 रुपे को minus कर सकता है उसको जो income tax pay करना होगा वो केवल 11,50,000 रुपे का ही income tax pay करना होगा और 50,000 रुपे यहाँ पर standard detection के लिए आपको किसी भी तरीके का कोई documentation देने की आवशक्ता भी नहीं पड़ती इसके बारे में detailed video आपको बना करके दे दूँगा फिलाल हम यहाँ पर केवल TDS के बारे में बात करने वाले हैं नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं detection as per declare employee यानि employee ने अपना detection को यहाँ पर declare किया है chapter 4 के हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हैं 50,000 रुपे का जो fund था वो उसने invest किया था ELS के अंदर 60,000 रुपे का PPF के अंदर और 40,000 रुपे का NST के अंदर अगर हम उसका total यहाँ पर expense है जो कि हम 12,000 रुपे में से यहाँ पर minus करने वाले हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं calculation of TDS from monthly salary as per the new tax regime इसके हिसाब से हमारी जो salary होगी वो किस तरीके से calculate की जाएगी आये जानते हैं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हमने यहाँ पर एक table ली है जिसमें हमने slab based rate के हिसाब से total TDS को deduct करना बताया हुआ है इसी amount के हिसाब से हम यहाँ पर teleprime में TDS को deduct करने वाले हैं तो सबसे पहले हम इस पूरी table को समझ लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं question के माध्यम से मोहन की जो gross salary है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं 12,000,000 चासाजार रुपे की total gross taxable income यहाँ पर बन चुकी है इसके बाद chapter 4A detections के हिसाब से 1,500,000 रुपे का उसने अपना यहाँ पर expense declare किया है तो उसके हिसाब से यहाँ पर अगर हम बात करें tax as per applicable slab based rate के हिसाब से तो उसको किवल 10,000 रुपे का ही यहाँ पर income tax पे करना होगा अब इसका slab based rate किस तरीके से बनता है आईए नीचे की तरफ आगको बताते हैं नीचे की तरफ आप देख सकते हैं हमारा जो slab based rate है अब 2 रुपीज 3 लाक निल यानि कहने का मतलब यह हुआ कि अगर किसी person की 3 लाक रुपे तक annual salary आती है तो उसको यहाँ पर कोई भी tax amount पे करने की जरूरत नहीं पड़ती है इसके बाद अगर किसी person की salary 3 लाक से 6 लाक के बीच में या उसके बराबर आती है तो उसको यहाँ पर 5% का TDS पे करना होगा इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं 6 लाक से 9 लाक के बीच में अगर आपकी किसी की salary आती है तो यहाँ पर उसे 10 का slap based rate पे करना होगा उसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं 9 से 12 लाक के बीच में अगर किसी की salary आती है तो यहाँ पर उसको यहाँ पर 30% का TDS पे करना होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है 5% tax rebate under section 878 इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि दोस्तो अगर आपकी salary 7 लाक रुपे तक होती है तो यहाँ पर आपको rebate मिल जाता है जिसकी वज़े से आपको यहाँ पर कोई भी TDS पे करने की जुरत नहीं पड़ती यहाँ पर आप देख सकते हैं 6 लाक से 9 लाक क salary होती है तो government उसे यहाँ पर rebate देती है अब यह rebate होता क्या है इसके बारे में मैं आपको detail video बना कर दूँगा अगर मैं इसे इसमें समझाने लगा तो यह बहुत ही जादा complicated हो जाएगा तो फिलाल हम अपने question की तरफ बढ़ते हैं तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते ह हमने यहाँ पर इसकी calculation कर ली है हमारी जो annual salary बनती है वो यहाँ पर देख सकते हैं 10,000,000 रुपे है जिसमें कि 3,000,000 रुपे तक हमें यहाँ पर कोई भी tax amount पे करने की जूरत नहीं है और 3,000,000 से 6,000,000 के बीच का जो difference है वो 3,000,000 रुपे है और 3,000,000 का अगर हम यहाँ प 5% का TDS निकालते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो 15,000 रुपे बनता है इसी तरीके से 6,000,000 से 9,000,000 के बीच का जो 3,000,000 का difference हम यहाँ पर निकालेंगे उसका जो tax amount बनेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं 30,000 रुपे का बनेगा इसके बाद आप यहाँ पर दे 5,000 रुपे का अगर हम यहाँ पर 15% निकालते हैं तो 15,000 रुपे यहाँ पर बनता है अब इसको मैं आपको एक बार calculate करके दिखा देना चाहूंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं Excel में हमने एक sheet बनाई हुई है जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं up to 3,000,000 रुपे के हि 5% निकला है यह कैसे निकला है मैं आपको एक बार calculate करके दिखा देना चाहूंगा यहाँ पर आपको is equal to का इस्तमाल करना है 3,000,000 को multiply कर देना है 5% से और इसके बाद जैसे आप यहाँ पर interface करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 15,000 रुपे का हमारा tax amount यहाँ पर आ च और इसके बाद जैसे अब यहाँ पर interface करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 30,000 रुपे की हमारे यहां पर value आ चुकी है अब इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो annual salary है वो यहाँ पर 10,00,000 रुपे है हमारी जो salary थी वो 12,00,000 रुपे थी जिसमें से 50, चास अजार रुपे का टेंडर डिटेक्शन हो गया और उसके बाद डेड़ लाख रुपे का हमारे यहाँ पर expenses है total हमारी जो salary यहाँ पर बचती है वो 10 लाख रुपे बचती है तो 10 लाख रुपे के हिसाब से अगर हम इन तीनों को calculate करते हैं तो हमारी जो total value बनती है वो 9 लाख रुपे बनती है और इसके बाद यहाँ पर हमारी जो annual salary हो 10 लाख रुपे है तो हमें केवल 1 लाख रुपे का यहाँ पर 15% का tax pay करना होगा तो यहाँ पर 1 लाख का हम यहाँ पर 15% निकालने वाले हैं तो हमारी जो tax amount बनेगा वो यहाँ पर 60,000 रुपे बन जाएगा तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो tax well value है यहाँ पर 60,000 रुपे हमने लिखा हुआ है तो दोस्तो इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो total tax है यानि tax amount है अगर हम आपकी जो tax value है वो यहाँ पर पर मंद के हिसाब से आपके सामने रेप्रेजेंट हो जाएगी तो इसको भी मैं आपको एक बार calculate करके दिखा देना चाहूंगा में कैसे convert करेंगे उसका भी formula आप यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं हमने यहाँ पर लिखा हुआ है तो इसको भी मैं आपको एक बार clear कर देना चाहूंगा यहाँ पर आपको control के साथ F9 प्रेस करना है is equal to का इस्तमाल करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पह करना है तो हम यहाँ पर slash करेंगे और यहाँ पर अपनी monthly salary को यहाँ पर fill करेंगे तो हमारी जो monthly salary है वह यहाँ पर 1,00,000 रुपे है तो हम यहाँ पर 1,00,000 रुपे डालेंगे तो दोस्तों इसे आप किस तरीके से टली प्रायम के अंदर डिटक करेंगे आईए जानते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर gateway of tally पर आना है और उसके बाद यहाँ पर हमें create को select करते हुए यहाँ नीचे की तरफ आपको एक option दिखाए देगा tedious nature of payment इसको select करना है यहाँ पर आपको tedious का nature create करना है तो जैसे माल लीजिए example के लिए हम यहाँ पर लिख देते हैं salary section में हम यहाँ पर type कर देते हैं 192A और उसके बाद हम यहाँ पर enter press करेंगे payment code के अंदर हम यहाँ पर type कर देंगे 92B और उसके बाद यहाँ पर enter press करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर enter एंटर करके percentage फिल कर देना है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पर monthly percentage था वो 5% का था तो यहाँ पर हम 5 डालते हुए enter pass करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपको limit में कुछ भी amount fill नहीं करना आपको केवल यहाँ पर enter करके इसे accept कर लेना है इतना करने के बाद आपको यहाँ से skip करके बाहर आ जाना है और इसके बाद आपको यहाँ से ledgers में आना है और यहाँ पर हमें कुछ ledgers create करने है जैसे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले ledger हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है salary paypal का तो हम यहाँ पर salary paypal के नाम से एक ledger create करने वाले है इसके बाद यहाँ पर आपको enter enter करके इसे under of डाल देना है indirect expense, indirect expense रखने के बाद आपको यहाँ पर enter enter करके नीचे आ जाना है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक optional दिखाई देगा set, alter, other, statutory detail आपको यहाँ पर इसे yes करना है yes करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं steadyus applicable का आपको यहाँ पर एक option दिखाई देगा जिसमें आपको यहाँ पर undefined दिखाई दे रहा है आपको अपने keyboard से space को press करना है इसे यहाँ से applicable को select करते हुए enter press करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने nature of transaction बनाया था यानि salary के नाम से उसे आपको यहाँ पर select कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ पर इसे enter एंटर करके accept कर लेना है तो यहाँ पर हमारा पहला ledger create हो चुका है इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो दूसरा ledger है वो यहाँ पर मोहन का है जिसे under of डालना है हमें sendry creditor तो यहाँ पर हमने मोहन को under of sendry creditor डाल दिया है इसके बाद आपको यहाँ पर enter enter करके इस tedious deductible के अंदर आ जाना है इसे आपको यहाँ पर yes करना है और यहाँ पर आपको नहीं साब से जो भी आपका person जिस category में आता है आपको वो category select कर लेनी है तो यहाँ पर हम इसे individual resident select करते हुए enterprise कर रहे हैं यहाँ से आपको फिर से nature of payment दिखाई देगा तो यहाँ से हम वापस से salary को select करेंगे end of list करेंगे और enter enter करके यहाँ नीचे आ जाएंगे अब यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप जिस भी employee को salary पे कर रहे हैं उसका laser बनाते समय उसके pen card को आपको यहाँ पर जरूर फिल करना है अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो यहाँ पर TDS का जो rate होगा वो 20% के हिसाब से deduct किया जाएगा तो यहाँ पर हम pen card number फिल कर लेते हैं तो दोस्तो रेंडमली हमने यहाँ पर एक pen card number फिल कर लिया है इसके बाद हम यहाँ पर enter press करेंगे provide pen detail को हम यहाँ पर yes करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका employee का नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा इसे आपको select करते हुए enter press कर देना और यहाँ पर आपको regular select करते हुए enter enter करके इसे यहाँ से accept कर लेना है तो दोस्तो इतना करने के बाद हमें यहाँ पर एक और laser create करना है यहाँ पर आप देख सकते हमारा जो तीसरा laser है वो यहाँ पर TDS on salary का है और इसे under of डालना है हमें duties and taxes के तो यहाँ पर हमने TDS on salary के नाम से एक laser create कर लिया है और इसे under of डाल दिया है हमने duties and taxes यहाँ से आपको TDS को select करना है salary को select करना है और इसके बाद यहाँ पर इसे enter enter करके accept कर लेना है इसके बाद एक last laser हमारा बच्चता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते है HDFC bank के नाम से आपको दिखाई दे रहा है तो इसे हम HDFC bank का एक laser create करते हैं इसे under of डाल देंगे bank account के और यहाँ पर हम फटाफट bank की सभी details को fill कर लेते हैं तो दोस्तो सभी details को fill करने के बाद यहाँ पर हम इसे enter enter करके इसे यहाँ पर accept कर लेंगे तो हमारे यहाँ पर ledgers create हो चुके हैं अब हमें यहाँ से escape करके बाहर आ जाना है यहाँ से हमेर जाना है vouchers के अंदर vouchers में आने के बाद यहाँ पर आपको press करना है F7 F7 प्रेस करते ही आप यहाँ पर general voucher के अंदर enter कर जाएंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले salary payable को select करना है और जितनी भी salary आप अपने employees को pay करने है उत्रा amount आपको यहाँ पर fill करना है तो हम यहाँ पर amount डालने 1,00,000 रुपे क्योंकि हमारी जो employee की monthly salary है वो 1,00,000 रुपे है और उसके बाद आपको यहाँ पर enter pass करना है यहाँ पर आपको justly rate and related details के अंदर as per company master को रखते हुए यहाँ पर आपको इसे enter, enter कर देना है credit में आपको यहाँ पर select करना है मोहन को याँ आपको यहाँ पर अपने employee को select करना है जिसको आप payment कर रहे हैं जैसी आप यहाँ पर enter pass करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 5 परसंड के हिसाब से 5000 रुपे का detection यहाँ पर automatically कर दिया गया है इसके बाद आप यहाँ पर जैसी enter pass करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते है new reference आपको यहाँ पर दिखाई देगा तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारा जो salary amount था वो 1,00,000 रुपे था, जो हमें देना था मोहन को, जिसमें से 5,000 रुपे का TDS हमने यहाँ पर deduct कर लिया है, इसके बाद आप इस entry को यहाँ पर accept कर सकते हैं, enter, enter करके हम इसे यहाँ पर accept करने हैं, तो यहाँ पर हम आपको एक option दिखाए देगा TDS report का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, TDS outstanding आपको यहाँ पर दिखाए देगा, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, 5000 रुपे का amount है, जो कि हमें government को pay करना है, जो कि हमने यहाँ पर deduct कर लिया है, अब हम इसे किस तरीके से pay करेंगे, आइए जानते हैं, इसके लिए आपको skip करके बाहर आना है, उपर की तरफ आप देख सकते हैं, आपको एक option दिखाए देगा, form 26Q, इसको आपको select करते हुए, यहाँ पर एंटरपेस करना है, एंटरपेस करते हैं, एक लाख रुपे की जो हमारी payment थी, हमने यहाँ पर की है, जिस पैसे 5000 रुपे का हमने यहाँ पर tax deduct कर लिया है, अब इसके बाद इसकी payment करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक option दिखाए देगा, start payment का इस पर आपको click करना है, इस पर जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, तो यहाँ पर आप सकते हैं, इस पर आपको एक option दिखाए देगा, इस पर आपको click करना है, इस पर click करते ही, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको period दिखाए देगा, एक मार्च 24 से 31 मार्च 24 की हम यहाँ पर salary pay कर रहे हैं, till date आपको यहाँ पर दिखाए देगा, 1 April 2022, इसके बाद आप पर दिखाई देगा 192A, इससे select करते हुआ आप यहाँ पर salary को select करेंगे और यहाँ पर interface करेंगे, और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको select करना है non company, और इसके बाद यहाँ पर आपको अपने bank को select करना है, जिस bank account से आप salary को pay करने वाले हैं, तो यहां पर आपको preview का option दिखाई देगा इस पर आपको select करते हुए enterprise कर देना है तो दोस्तों यहां पर इसे zoom करने के लिए आपको alt के साथ z press करना है इतना करने के बद आप यहां पर देख सकते हैं आपका जो text चलान होगा वो आपका यहां पर आपको दिखाई दे जाएगा इ नेवादगा